हेलो दोस्तों, अगर आप इस गर्मियों की छुट्टी में घूमने का प्लान कर रहे हो तो ज़ाहिर सी बात है, इस गर्मी के मौसम में आप ऐसी जगह पर जाना चाहोगे, जहाँ पर ठंड का एहसास हो। तो आज की वीडियो में हम टॉप सेवन समर प्लेसेस के बारे में बताने जा रहे हैं, जहाँ आपको इस गर्मी के मौसम में ठंडक और एडवेंचर दोनों के मज़े मिलेंगे। तो आइए शुरू करते हैं इस हसीन सफ़र को। Welcome to Dazonn Travels. Number one, Shimla. ये हिमाचल प्रदेश की राजधानी और गर्मियों के मौसम में बहुत ही सुंदर जगह है, जो अपनी प्राकृतिक सुंदरता और ठंडे मौसम के लिए दुनिया भर में प्रसिद्ध है। यहाँ के पहाड़ों की ऊंचाइयों से खिंची गई तस्वीरें बेहद ही आकर्षक होती हैं और यहाँ के मौसम का आनंद लेने के लिए लोग दूर दूर से यहाँ पर आते हैं। यहाँ पर बहुत सारे छोटे छोटे पिकनिक स्पॉट हैं, जहाँ पर आप घूमने जा सकते हैं। शिमला का इतिहास और सांस्कृतिक विरासत इसे भारतीय पर्वतीय शहरों में एक विशेष स्थान प्रदान करती है। यहाँ पर गर्मियों में टेम्परेचर 15 डिग्री सेल्सियस से लेकर 25 डिग्री सेल्सियस तक रहता है। इसके अलावा यहाँ के बाजारों में खुदरा खरीदारी का आनंद लेने का भी अच्छा अवसर मिलता है। शिमला की यात्रा सचमुच एक अद्भुत अनुभव होता है, जो यहाँ पर आए लोग कभी नहीं भूल पाते हैं। नंबर टू, नैनीताल। यह उत्तराखंड का एक प्रसिद्ध पर्वतीय शहर है, जो गर्मी के मौसम में जो अपनी बेहद खूबसूरत झीलों और पर्वतीय वातावरण के लिए जाना जाता है। यहाँ की प्राकृतिक सौंदर्यता और शांति ने इसे पर्यटकों का पसंदीदा स्थान बना दिया है। नैनीताल के झीलों के किनारे पर बैठकर आप आत्मा को शांति और सुकून का अनुभव कर सकते हैं। यहाँ के माल रोड पर घूमना, शिक्षा संस्थानों का दौरा करना और नैना देवी मंदिर जैसे प्रमुख स्थानों का दौरा करना भी यहाँ की स्थलीय संस्कृति और विरासत का अनुभव करने का अच्छा तरीका है। नंबर थ्री, गोवा। ये भारत का एक प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है, जो अपने सुंदर समुद्र तट, खूबसूरत बीचों और रंग बिरंगे पार्टी स्थलों के लिए जाना जाता है। यहाँ के पार्टी, वाटर स्पोर्ट्स और समुद्र तट के किनारे की खासियत गोवा को यात्रियों के बीच लोकप्रिय बनाती है। गोवा का स्थानीय खाना, सांस्कृतिक विरासत और प्राचीन मंदिरों का दौरा भी यहाँ के पर्यटकों के लिए रोमांचक अनुभव होता है। नंबर फोर, मनाली। ये हिमाचल प्रदेश का एक प्रसिद्ध पर्वतीय शहर है, जो अपनी प्राकृतिक सौंदर्यता, शांति और रोमांचक स्थलों के लिए जाना जाता है। यहाँ आप रॉक क्लाइंबिंग, ट्रैक, पैराग्लाइडिंग और जोरबिंग का आनंद ले सकते हैं। यहाँ आप वाटर राफ्टिंग भी कर सकते हैं। मनाली में सर्दियों के मौसम में तो सैलानी पहुँचते ही हैं, लेकिन गर्मियों के मौसम में काफी संख्या में हर साल यहाँ सैलानी पहुँचते हैं। यहाँ झील, झरने, नदियाँ और प्रकृति के ऐसे कई नज़ारे हैं जो हर किसी को अपना दीवाना बना लेते हैं। नंबर फाइव, कोची। ये Kerala का एक महत्वपूर्ण शहर है, जो दक्षिण भारत की सबसे प्रसिद्ध और खूबसूरत स्थलों में से एक है। यहाँ के तटीय क्षेत्र, शांतिपूर्ण नदी जल और रियल India की संस्कृति के सुंदर अंगों का आनंद लेने का अवसर मिलता है। कोची के मशहूर शांतिपूर्ण समुद्र तट और राजा Kerala के ऐतिहासिक नगर को दर्शाती है। यहाँ के बाजारों में आप खुदरा खरीदारी का आनंद ले सकते हैं और स्थानीय केरली व्यंजनों का स्वाद भी ले सकते हैं। कोची एक समृद्ध और विविधतापूर्ण अनुभव के लिए एक अच्छा स्थान माना जाता है। नंबर सिक्स, ऋषिकेश। यह उत्तराखंड का एक प्रसिद्ध धार्मिक और पर्यटन स्थल है। ये जगह हिमालय के किनारे पर स्थित है, और यह गंगा नदी के किनारे पर विशेष महत्व रखता है। ऋषिकेश ध्यान और आध्यात्मिकता के केंद्र के रूप में पवित्र जगह मानी जाती है और यहाँ पर विभिन्न आध्यात्मिक आश्रम, मंदिर और योगशालाएँ भी हैं, जो लोगों का ध्यान आध्यात्मिक साधना की ओर आकर्षित करती है। यहाँ पर योग, मेडिटेशन और ध्यान का अनुभव करने के लिए विशेष आयोजन होते रहते हैं, जो आत्मा को शांति और स्थिरता की अनुभूति कराते हैं। ऋषिकेश का वातावरण और परिसर प्राकृतिक सौंदर्य से भरपूर होता है, जो यात्रियों को अपनी ओर आकर्षित करता है। नंबर सेवन, दार्जिलिंग। ये पश्चिम बंगाल का एक प्रसिद्ध पर्वतीय शहर है, जो अपनी ठंडी हवाओं, चाय बागानों और प्राकृतिक सौंदर्य के लिए बहुत प्रसिद्ध है। यहाँ के पहाड़ों की ऊंचाई से मिलती रिमझिम बर्फबारी और मौसम की खूबसूरती को देखने के लिए लोग दूर दूर से दार्जिलिंग आते हैं। यहाँ के चाय बागान और टाइगर हिल जैसे पर्यटन स्थल लोगों को आकर्षित करते हैं। दार्जिलिंग का इतिहास, संस्कृति और वाणी इसे एक अनूठा स्थान बनाती है। यहाँ की स्थानीय खाने का स्वाद और पर्यटकों के लिए विभिन्न गतिविधियों का विविधता उन्हें एक अद्वितीय अनुभव प्रदान करती है। दार्जिलिंग एक साहसिक और सुखद यात्रा के लिए एक उत्कृष्ट जगह है। तो ये थे बेहतरीन सेवन प्लेसेस जहाँ पर आप गर्मियों में घूमने जा सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएँ, और आप कहाँ पर घूमने जाने वाले हैं। अगर आप यहाँ पर जा चुके हैं तो हमारे साथ एक्सपीरियंस जरूर शेयर कीजिए, और इस वीडियो पर आपका कोई सुझाव हो तो कमेंट जरूर करें। धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो कृपया इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अगर आपके पास किसी विशेष विषय पर कोई सुझाव या सवाल है तो कृपया कमेंट्स में हमसे साझा करें। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे सोशल मीडिया पेज को फॉलो करें और हमारी वेबसाइट को भी विजिट करें। Thanks for watching.